हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल SMII पे। इस चैनल में हम आपके लिए लेटेस्ट investment ideas लेके आते हैं और आपको स्टॉक रिकमेंडेशन भी देते रहते हैं। Stock market बहुत ही वॉलेटाइल होती है और शॉर्ट टर्म में इसमें वॉलेटिलिटी भी रहती है, इसलिए आपको स्टॉक स्पेसिफिक रहने की ज़रूरत है। आज भी stock market में वॉलेटिलिटी देखी गई है, इसलिए आप अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स में ही investment करें और लॉन्ग टर्म के लिए investment करें तो ही आपको मल्टी बैगर रिटर्न जो है वो प्राप्त हो सकते हैं। आपको अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स ढूँढने के लिए उनका डिटेल एनालिसिस करना होगा, उनका बिजनेस मॉडल स्टडी करना होगा और उस स्टॉक के सारे फंडामेंटल्स एक एक करके चेक करने होंगे। तो आज हम बात करने जा रहे हैं TVS Motors company के स्टॉक के बारे में। इस पे नए टारगेट भी निकल कर आ रहे हैं, उसको भी हम जानेंगे और इस कंपनी के सारे फंडामेंटल्स एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन भी हिट कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन भी प्रेस कर दीजिएगा। सो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इसकी जो लेटेस्ट न्यूज़ है उसको डिस्कस कर लेते हैं। एम के ग्लोबल की तरफ से TVS Motors company पे नए टारगेट निकल कर आ रहे हैं। बाई कॉल आई हुई है with a target level of rupees seven hundred and thirty and the time period given by the analyst is 1 year when the stock can reach the defined target. So this company was started in the year 1992 and it is a large cap company with market capitalization of rupees 29,034 crores and it is operating in the auto sector. ये जो कंपनी है ऑटो सेक्टर में काम करती है और आपको पता है डिफरेंट टाइप के टू व्हीलर्स जो मैन्युफैक्चर करती है। अब हम इस कंपनी के फाइनेंशियल जानेंगे। सबसे पहले इस कंपनी का जो लेटेस्ट क्वार्टर है उसके जो रिजल्ट्स आए हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। For the quarter ended on the thirty first March two thousand twenty one, the consolidated total income of the company has been reported as 6,140 crores nearly, and it has been found to be flat on a quarter on quarter basis, but it has been increased by 48.73% from the last year same quarter total income of 41,128 crores. The net profit of the company has been reported as 370 crore. तो आप देख सकते हो इन ओवरऑल इस, इस कंपनी के जो रिजल्ट्स हैं क्वार्टर फोर के बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और ये जो कंपनी है बहुत ही अच्छा मुनाफा भी कमा रही है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ये क्वार्टरली बहुत ही अच्छी ग्रोथ जो है वो शो कर रही है। अब हम इस कंपनी का इन्वेस्टमेंट रैशनल जान लेते हैं कि ब्रोकरेज फर्म इस पर क्यों बुलिश दिख रहे हैं। The domestic two wheeler volume outlook is very very positive and the premium motorcycle scooters could outperform going ahead. जैसे कि हमने पहले भी आपको बताया, ये जो कंपनी है two wheelers and scooters manufacture करती है, मोटरसाइकिल मैन्युफैक्चर करती है और टू व्हीलर्स की जो वॉल्यूम आउटलुक है बहुत ही पॉजिटिव दिख रही है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग दिख रही है।
In addition, the export outlook is also encouraging across the most markets on the higher commodity prices and better forex availability for the importers. तो आप देख सकते हो इस कंपनी की जो इम्पोर्टिंग एबिलिटी है that is also very very strong और इम्पोर्ट में भी बहुत ही अच्छे ग्रोथ के चांसेस निकल कर आ रहे हैं। The brokerage expects a volume CAGR of 14% over the financial year 21 to 24 E. It builds in a robust revenue earnings CAGR of 17% and 39% over the financial year 21 to 24 E. जैसे कि हमने आपको बताया है टू व्हीलर की वॉल्यूम आउटलुक बहुत ही पॉजिटिव है, उसकी सेल्स भी इंप्रूव होने जा रही है और इसके जो इंपोर्ट के चांसेस हैं they are also very very positive. तो इसलिए इस कंपनी की जो अर्निंग ग्रोथ है बहुत ही पॉजिटिव दिख रही है और इसकी जो रेवेन्यू की अर्निंग की सी ए जी आर ग्रोथ है वो 17% एंड 39% रह सकती है over the next three financial years. तो इसलिए जो ब्रोकरेज हैं वो इस स्टॉक पे बहुत ही बुलिश दिख रहे हैं और बहुत ही पॉजिटिव दिख रहे हैं और वो इस स्टॉक में बाई कॉल दे रहे हैं। अब हम इस स्टॉक का पहले चार्ट का एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले इसका एक दिन की प्राइस देख लेते हैं। तो आज इस स्टॉक में पॉजिटिव ट्रेंड देखा गया है, 0.27% की तेज़ी देखी गई है और ये जो स्टॉक है 610.95 रुपीज़ पे क्लोज हुआ है। अब हम इसकी 5 डे की परफॉर्मेंस देखेंगे कि लास्ट 5 डेज़ में इस स्टॉक में किस तरह की तेज़ी है। तो आप देख सकते हो इसमें भी पॉजिटिव रिटर्न निकल कर आ रहे हैं, 0.90% के रिटर्न्स निकल कर आ रहे हैं। यदि हम इसका सपोर्ट लेवल ढूंढें तो पहला इसका जो सपोर्ट लेवल है दैट इज़ नियरली 600। तो पहले इसने 600 का सपोर्ट लेके अप ट्रेंड शो किया था, फिर इसमें कंसोलिडेशन आई थी, जो इसका ऊपर जो बन रहा है support level that is nearly 607। तो ऊपर वाला जो है 607 के अराउंड जो है सपोर्ट लेवल बन रहा है। इसके बाद इस स्टॉक में फिर पॉजिटिव ट्रेंड देखा जा रहा है और ऊपर ये जो स्टॉक है फिर अपना सपोर्ट लेवल जो है वो शो कर रहा है नियर 610। तो कंटिन्यूसली अपवर्ड पैटर्न इस स्टॉक में बन रहा है। अब हम इसका एक मंथ का पैटर्न देखेंगे तो एक मंथ का पैटर्न नियरली फ्लैट निकल कर आ रहा है। यदि हम इसका लोअर सपोर्ट लेवल ढूंढें, हमने पहले भी बता दिया, वो सेम आपका यहाँ पे भी शो हो रहा है। 600 का इसका जो है सपोर्ट लेवल बहुत ही बढ़िया निकल कर आ रहा है। 6 मंथ का पैटर्न देखें तो बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स निकल कर आ रहे हैं, 22.26% के इसमें रैली देखी जा रही है और बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव अप ट्रेंड भी इस स्टॉक में देखा जा रहा है। चार्ट भी बहुत ही बुलिश पैटर्न जो है वो शो कर रहा है। यदि हम इसका एक ईयर का डाटा देखें तो वो 56.67% के रिटर्न्स शो कर रहा है और ये जो स्टॉक है linearly and slowly and steadily up trend जो है वो शो कर रहा है। आजकल ये जो है स्टॉक है ये कुछ कंसोलिडेशन जोन में चल रहा है। अब हम इसका 5 ईयर का डाटा देखेंगे तो 5 ईयर में आप देख सकते हो इस स्टॉक ने 103% के मल्टी बैगर रिटर्न्स दे दिए हैं। पहले इसमें अप ट्रेंड आया था, फिर इसमें डाउन ट्रेंड देखने को मिला था, लेकिन 2020 के बाद इसमें बहुत ही बुलिश पैटर्न भी बन रहा है।
यदि हम इसका मैक्सिमम डाटा देखें तो आप देख सकते हो ऑल टाइम में इस स्टॉक ने बहुत ही मल्टी बैगर रिटर्न्स दिए हुए हैं, 5354% के रिटर्न्स दिए हुए हैं। आप देख सकते हो इसका जो चार्ट पैटर्न है वो भी बहुत ही पॉजिटिव अप ट्रेंड शो कर रहा है। तो अब हम आगे बढ़ेंगे, इसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस चेक करेंगे। हम देखेंगे कि इस कंपनी की जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है किस तरह की निकल कर आ रही है और इस की जो स्टॉक की परफॉर्मेंस है वो किस तरह की निकल कर आ रही है। सारे पैरामीटर्स, सारे फंडामेंटल्स एक एक करके हम जानेंगे। सबसे पहले इसकी स्टॉक की परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो इसमें मिड रेंज मोमेंटम बन रहा है आजकल, और ये जो स्टॉक है this is also under performer as against the Nifty 50 returns of 0.95% in the last one month. तो अब हम इस कंपनी के सारे वॉल्यूम का डाटा चेक कर लेते हैं पहले कि वॉल्यूम किस तरह का निकल कर आ रहा है। आज का डाटा हमारे पास पहले अवेलेबल नहीं है, पहले कल का डाटा देख लेते हैं। तो कल quantity traded was 13 lakh and the delivery is 8 lakh. तो आप देख सकते हो 63.16% की डिलीवरी इस स्टॉक में उठाई जा रही है, बहुत ही बढ़िया डिलीवरी उठाई जा रही है। वन वीक का एवरेज डाटा देखें तो 44.93% की डिलीवरी उठाई जा रही है। वन मंथ का डाटा देखें तो 5 लाख के अराउंड डिलीवरी उठाई जा रही है और 31% के अराउंड डिलीवरी इस स्टॉक में उठाई जा रही है। ये भी बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेशन निकल कर आ रही है। आप देख सकते हो इस स्टॉक में बहुत ही बढ़िया माल उठाया जा रहा है और इस स्टॉक की जो है बहुत ही अच्छी अकमुलेशन भी हो रही है। अब हम इस कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस जान लेते हैं कि इस कंपनी का जो रेवेन्यू है और इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो किस तरह चेंज कर रहा है over different periods of time. पहले हम इसका क्वार्टरली डाटा स्टडी करेंगे, फिर हम इसका जो है एनुअल डाटा स्टडी करेंगे। तो पहले एक साल का क्वार्टरली डाटा देख लेते हैं। तो आपके स्क्रीन के सामने इसका रेवेन्यू का डाटा आ चुका है starting from the March 20 to March 21। तो मार्च 21 में इसका जो रेवेन्यू था that was 4104 crore और जून क्वार्टर में जहाँ पे बहुत ही स्लम्प देखने को मिला, आप देख सकते हो 1939 करोड़ जो है वो इसका रेवेन्यू रह गया था। This was due to the effect of the Covid pandemic, but उसके बाद बहुत ही अच्छी रिकवरी भी देखी गई है। सितंबर में ये बढ़ के 5254 करोड़ हो गया है। आप देख सकते हो दिसंबर में ये फिर बढ़ गया है, six thousand nine and ninety four crore हो गया है। एंड मार्च 21 में ये फिर बढ़ गया एंड 6131 करोड़ हो गया है। और जून क्वार्टर के बाद इसके रेवेन्यू में बहुत ही अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंटिन्यूस ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब हम इसका नेट प्रॉफिट का क्वार्टरली डाटा पहले स्टडी करेंगे तो वो भी सेम पैटर्न शो हो रहा है। आप देख सकते हो पहले इसका जो, जो मार्च 20 में से लेके और जून 21 में इसका जो नेट प्रॉफिट है वो नेगेटिव हो रहा है। और जो मार्च 20 में इसका जो नेट प्रॉफिट था that was 84 crore और जून 21 में ये minus one hundred and seventy nine crore रह गया है। लेकिन उसके बाद बहुत ही रिक-, बढ़िया रिकवरी हुई है। और मार्च 21 में आप देख सकते हो इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो बढ़ के 317 करोड़ हो गया है। यहाँ पे भी जून के बाद बहुत ही अच्छी कंटिन्यूस रिकवरी देखी जा रही है। आप देख सकते हो इसके सेल्स भी बढ़ रहे हैं और इस कंपनी के मार्जिन जो हैं, मार्जिन भी इम्प्रूव हो रहे हैं।
अब हम इसका लॉन्ग टर्म का डाटा स्टडी करेंगे तो आप देख सकते हो इस कंपनी का जो रेवेन्यू है that is also showing the up trend. तो 2017 में इसका जो रेवेन्यू था that was 12,462 crore and 21 में ये बढ़ के 19,420 करोड़ हो गया है, जहाँ पे बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। यदि हम नेट प्रॉफिट का डाटा देखें तो ये भी अप ट्रेंड शो कर रहा है। तो आप देख सकते हो 2017 में इसका जो नेट प्रॉफिट था that was 509 crore and 21 में ये 615 करोड़ रह गया है। पहले ये इंक्रीज हो के 19 में 723 करोड़ भी रह गया था और उसके बाद यहाँ पे डाउन ट्रेंड भी देखने को मिला है। अब हम इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न जानेंगे, देखेंगे कि शेयर होल्डिंग किस तरह की निकल कर आ रही है। तो आप देख सकते हो बहुत ही मिक्स शेयर होल्डिंग निकल कर आ रही है। जो प्रमोटर्स है they are holding 52.26% of holding, F I Is are holding 13.92% of holding, D I Is are holding 24.29% of holding and public is holding 9.53% of holding in this company. तो बहुत ही मिक्स शेयर होल्डिंग पैटर्न हो रहा है। अब हम इसका जो ट्रेंड भी चेक कर लेते हैं। शेयर होल्डिंग है, जो प्रमोटर्स हैं वो अपना स्टेक थोड़ा रिड्यूस कर रहे हैं, आप देख सकते हो। जून 21 promoters were holding 57.4% of holding, 21 में ये आप देख सकते हो जून में 52.26% होल्डिंग इनकी रह गई है प्रमोटर्स की। अब हम एफ आई आईज का डाटा देखेंगे कि कैसे चेंज हो रहा है। यहाँ पे बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हो जून 21 में F I S were holding 10.52% of holding and June 21 में ये बढ़ के 13.92% हो गई है। यहाँ पे बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है और एफ आई आईज लगातार इसमें अपना पैसा जो है वो लगा रहे हैं, अपना स्टेक भी इस स्टॉक में इंक्रीज कर रहे हैं। अब हम डी आई आईज का डाटा देखेंगे तो यहाँ पे भी अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हो डी आई आईज की जो स्टेक है वो 21.98% से बढ़ के 24.29% हो गया है। यहाँ पे भी पॉजिटिव अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। यदि हम डी पब्लिक का डाटा देखें तो यहाँ पे डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। पब्लिक ने अपना जो पैसा है इस स्टॉक में से निकाला है और 10.1% से रिड्यूस होकर 9.53% से रह गया है। मार्जिनली रिडक्शन देखने को मिल रही है। एंड में हम आपको यही कहना चाहते हैं जो टी वी एस मोटर्स का कंपनी का स्टॉक है बहुत ही इसमें फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक निकल कर आ रहा है, पॉजिटिव ग्रोथ हो रही है और इस कंपनी का जो बिजनेस है आने वाले टाइम में बहुत ही अच्छी ग्रोथ शो कर सकता है, क्योंकि इस कंपनी के टू व्हीलर्स का जो बिजनेस है आने वाले टाइम में बहुत ही अच्छी ग्रोथ शो कर सकता है। इसका इंपोर्ट भी इंक्रीज़ होगा और इसका डोमेस्टिक लेवल पे भी जो सेल्स है वो इंक्रीज़ होगी। इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट इस कंपनी की ग्रोथ पे देखने को मिलेगा। तो इसलिए आप इस स्टॉक को अपने Portfolio में ऐड कर सकते हो, उसके अकॉर्डिंगली अपनी पोजीशन जो है वो बना सकते हो। इसका एक साल का टारगेट हमने बताया है, उसके अकॉर्डिंगली अपनी पोजीशन बना सकते हो। थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी इसमें बाई करते रहें, ऐड ऑन डिप्स करते रहें तो आपको बहुत ही बढ़िया फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि कोई भी स्टॉक एक डायरेक्शन में मूव नहीं करता है, इसमें अप्स एंड डाउन आते रहते हैं। तो जैसे ही आपको डाउन में ये स्टॉक मिलता है, जैसे आजकल ये स्टॉक बहुत ही अच्छी करेक्शन पे भी मिल रहा है, अपने सपोर्ट लेवल के राउंड मिल रहा है, तो आप इसको जो अपने ऐड अपने जो Portfolio है उसमें ज़रूर ऐड कर सकते हो। So we thank you for listening the view video. हम आगे भी आपके लिए ऐसी ऐसी वीडियोज़ लाते रहेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें। आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन भी प्रेस कर दीजिएगा।